नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे important multipurpose river valley projects के बारे में। तो ये हमारा इसका पहला पार्ट है। और Multipurpose river valley projects क्या होते हैं, यानी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं हैं। तो इनके बारे में आपने सुना तो होगा ही, भाखड़ा नांगल परियोजना है, दामोदर घाटी परियोजना है, तुंगभद्रा रिवर परियोजना है, ये आपने नाम सबने सुने होंगे। लेकिन बहुत सारे बहुउद्देशीय river valley projects भारत में चल रहे हैं और उनके बारे में हमें कुछ कुछ चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। स्पेसिफिकली मैं बात करूं, एनटीपीसी का आपका एग्जाम आ रहा है, SSC के आपके एग्जाम्स आ रहे हैं, उनको ध्यान में रखते हुए मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप इनके दोनों पार्ट देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कौन सी नदी घाटी परियोजना कहाँ पे है, कौन से राज्य में है, उसका पर्पज़ क्या है, कौन सी नदी पे वो स्थित है, और कुछ उसके साथ साथ कुछ फैक्ट्स अलग से होते हैं जो हर परियोजना के साथ जुड़े होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि नदी घाटी परियोजनाओं में क्या-क्या होता है। सबसे पहले तो हम जानते हैं कि Multipurpose river valley projects होते क्या हैं। तो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को हम डिटेल में अगर देखना चाहें तो बेसिकली आप प-, सभी को पता है कि Dams बने होते हैं। Dams बने होते हैं तो Dams तो पहले से ही बनते आ रहे हैं। अगर हम बात करें एंशिएंट पीरियड या मेडाइवल पीरियड, उस समय भी Dams बनते थे। जो ये नदियों के ऊपर जो Dams आज बनते हैं ये पहले भी बनते थे, लेकिन उस समय उनका जो मकसद होता था वो irrigation ही होता था। एग्रीकल्चर irrigation यानी कि सिंचाई के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन आज के समय जो Dams का इस्तेमाल है वो सिर्फ irrigation तक सीमित नहीं रहा है, इनके काफ़ी सारे पर्पज़ हो गए हैं। बहुत सारे पर्पज़ होने की वजह से ही इसका Multipurpose नाम हो गया है projects का, ठीक है। तो अगर एक ही पर्पज़ होता है irrigation तो हम इसको, इसको irrigation river valley projects बोल देते हैं, ठीक है। लेकिन अब इनके काफ़ी सारे पर्पज़ हैं और उनमें से सबसे कॉमन जो है वो है electricity generation, power generation. तो हाइड्रो पावर प्लांट्स लगते हैं, आपको पता है सभी जो बड़े Dams हैं उनके ऊपर हाइड्रो पावर प्लांट्स लगे होते हैं, तो वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी भी जो है वो जनरेट की जा सकती है। उसके बाद water supply जो है domestic और इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए उसका वाटर जो है उसको डाइवर्ट कर सकते हैं। अगर किसी नदी से जा रहा है, आपने डैम बना लिया तो आप उस नदी का जो बहाव है उससे कुछ पानी लेके उसको डाइवर्ट कर सकते हैं, तो ये भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही साथ flood control के लिए भी Dams बनाने पड़ते हैं। जो नदियों का जहाँ पे बाढ़ आने की सिचुएशन होती है वहाँ पे डैम बना के फ्लड को कंट्रोल किए जाने की कोशिश की जाती है, ठीक है। recreation है, inland navigation है, नदियों के अंदर ही जो नेविगेशन सिस्टम है उसको भी आजकल क्या कर दिया जाता है, इंस्टॉल किया जाता है, ताकि अंदर से आपको वहाँ पे नेविगेट किया जा सके, वहाँ पे यातायात के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, जो वाटर ट्रांसपोर्टेशन है उनके लिए। साथ ही साथ fish breeding जो है उसके लिए भी multipurpose river valley projects का इस्तेमाल किया जाता है। तो काफ़ी सारे इनके पर्पज़ होते हैं, इसीलिए इनको बहुउद्देशीय परियोजनाएं बोलते हैं। अब आते हैं हमारे क्वेश्चंस पे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि भारत की जो प्रमुख नदियां हैं वो भारत के मैप में कहाँ-कहाँ हैं। आज हम उत्तर भारत की जो नदियां हैं उनके ऊपर जो भी river valley projects बने हुए हैं उन्हीं को डिस्कस करेंगे। लेकिन एक बार आप देखिए, हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे इंडस रिवर को या सिंधु नदी। तो सिंधु नदी आपको पता है यहाँ से तिब्बत से होती हुई निकलती है और भारत से होती हुई ये आगे आती हुई कहाँ पे, पाकिस्तान से होती हुई अरबियन सी में गिर जाती है। ये बात तो आपको पता है सभी को। लेकिन इसकी सहायक नदियाँ हैं और सहायक नदियाँ हैं उनके बारे में भी डिटेल्स में बात करनी है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सतलज। भारत के बहुत सारे प्रोजेक्ट जो हैं सतलज नदी पे बने हुए हैं, ठीक है। और सतलज नदी के बाद रावी, व्यास है, चेनाब है, झेलम है, ये सारी जो नदियां हैं इनके ऊपर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं। ये तो इधर की इंडस की ट्रिब्यूटरीज हो गई और इंडस नदी खुद हो गई, ठीक है। उसके बाद बात आती है गंगा की, जो कि भारत की सबसे लंबी नदी है, भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, लगभग 2510 किलोमीटर भारत में ही बहती है। तो ये गंगा नदी की बात आ जाती है। फिर गंगा की ट्रिब्यूटरी है, जो सबसे मेन ट्रिब्यूटरी है वो है यमुना। अगर हम बात करें इसकी राइट ट्रिब्यूटरी की बात करें तो राइट साइड, क्योंकि गंगा ऐसे ऊपर से आती है तो इसके राइट में जो ट्रिब्यूटरी है उनको राइट साइड ट्रिब्यूटरी बोलते हैं और लेफ्ट से आने वाली ट्रिब्यूटरीज को, ट्रिब्यूटरी यानी सहायक नदियों को, उनको लेफ्ट ट्रिब्यूटरी बोलते हैं, ठीक है। इनकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरी हैं गंगा की, जैसे गोमती है, उसके अलावा गंडक है, कोसी है, इन सभी सभी नदियों पे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं। नदियों को आप थोड़ा ध्यान से देख लीजिए, नर्मदा है, ताप्ती है, दक्षिण भारत की जो नदियां हैं तुंगभद्रा हुई, चाहे ये गो, गोदावरी है, गोम, ये वाली जो नदियां हैं, गोमती तो सॉरी ऊपर ही हो गई, गंगा की सहायक नदी है। तो इन नदियों पे भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं, इनको भी हम डिस्कस करेंगे। महानदी पे एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, आप अभी कमेंट सेक्शन में बना भी सक, बता भी सकते हैं, नाम ही लिखा हुआ है, चलो यहाँ पे हीराकुंड डैम, ठीक है। तो ये जो नदियां हैं, और एक बहुत इंपॉर्टेंट नदी है वो है ब्रह्मपुत्र, तो यहाँ से आती हुई आगे चल के गंगा से मिल जाती है बांग्लादेश में, ठीक है। इसको बाद में पद्मा बोलने लग जाते हैं। तो ब्रह्मपुत्र नदी आती है यहाँ से तिब्बत से ही, और इसको आजकल तिब्बत को आपको पता है चाइना ने ऑक्यूपाई कर रखा है 1950 के दशक से ही, ठीक है। तो ये जो नदियां हैं इनके ऊपर कौन-कौन से बांध बने हुए हैं उनके बारे में हमें डिस्कस करना है। और बहुत सारे बांध जो हैं इस मैप में आपको दिख रहे हैं, बड़े-बड़े बांध जो हैं। सबसे बड़ा Multipurpose प्रोजेक्ट जो भारत का है वो भाखड़ा नांगल बांध है, ठीक है, आपको पता होगा। दामोदर वैली जो है ये बिहार और ये वेस्ट बंगाल और झारखंड और इनको ये इनके ऊपर बना हुआ प्रोजेक्ट है। हीराकुंड बांध जो है ये महानदी पे बना हुआ है उड़ीसा के अंदर। ये तुंगभद्रा प्रोजेक्ट है, तुंगभद्रा नदी पे बना हुआ है। नागार्जुन सागर बना हुआ है, ठीक है, कोहिना बना हुआ है ये महाराष्ट्र में। तो बहुत सारे ये नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पे हैं। तो बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं इनके बारे में हमें डिटेल में बात करनी है। सबसे पहले बात करेंगे हम इंडस नदी के बारे में, यानी सिंधु नदी के ऊपर जो भी बांध बने हुए हैं। सिंधु से मेरा मतलब है सिंधु और उसकी सहायक नदियों पर जितने भी बांध हैं, ठीक है। तो सिंधु की सहायक नदियों में भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले किसके बारे में बात करेंगे, सतलज। और इसको एक बार मैप को देख लीजिए थोड़ा ध्यान से।
यहाँ से सतलज नदी निकली और यहाँ से होती हुई भारत को पार करती हुई ये पाकिस्तान में पहुँच गई, ठीक है, और फिर ये अरबियन सी में गिर जाती है, ठीक। तो पंजाब जो है, पंजाब को पंजाब क्यों बोलते हैं? क्योंकि वहाँ पांच नदियों का मिलन होता है, इसलिए पंजाब है। तो वहाँ पांच नदियाँ क्या हैं? ये सतलज है, रावी है, चेनाब है, झेलम है, ठीक है, व्यास है, व्यास भी आती है, ठीक है। ये सभी नदियाँ जो हैं ये जाके आगे मिल जाती हैं, पाकिस्तान से होती हुई आगे जाके मिल जाती हैं इंडस नदी में, ठीक है। और सतलज जो है वो मेन है, इसके बारे में हमें देखना है कि कौन-कौन सी हमारे परियोजना है। सबसे पहले पढ़ेंगे हम भाखड़ा नांगल परियोजना के बारे में। देखो काफ़ी डिटेल में इसके बारे में लिखा हुआ है, सब जो परियोजनाएं हैं उनके बारे में इतना डिटेल में आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन भाखड़ा नांगल जो है भारत का सबसे बड़ा Multipurpose project है, ठीक है, Multipurpose project है। इससे सबसे ज़्यादा जो अलग-अलग क्षेत्रों में इसमें काम होता है और इसके जो क्षेत्र बेनिफिशियरी हैं, जिन जिन स्टेट्स को ये फ़ायदा पहुंचाता है वो है हिमाचल प्रदेश, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में तो ये है ही, सतलज नदी के ऊपर ये है ही। उसके अलावा पंजाब, हरियाणा और राजस्थान को भी यहाँ से पावर मिलती है, ठीक है, यहाँ पे। तो इसका पर्पज वो क्या है, पर्पज़ क्या है, काफ़ी सारे पर्पज़ हैं, इलेक्ट्रिसिटी भी है, इरिगेशंस भी हैं, कैनाल इरिगेशंस भी हैं, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं इस प्रोजेक्ट्स के थ्रू फुलफिल की जाती हैं। भारत का सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे बड़ा Multipurpose project है ये, और इसके ऊपर दो डैम बने हुए हैं, एक है भाखड़ा और एक है नांगल, दोनों अलग-अलग हैं। भाखड़ा नांगल नाम है इसका, तो भाखड़ा अलग है और नांगल अलग है, सतलज नदी पे ही बने हुए हैं। प्रोजेक्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं, दो तो डैम, डैम हो गए भाखड़ा नांगल, नांगल हाइडल कैनाल हो गई, power houses with combined installation capacity of one twelve hundred zero four megawatt, ठीक है, बारह सौ चार मेगावाट का इसके ऊपर कैपेसिटी है, अब तो बढ़ गई है, ये पहले का डेटा है ये, सॉरी यहाँ पे पंद्रह सौ से ज़्यादा मेगावाट का यहाँ पे कैपेसिटी है इसकी, ठीक है। तो ये जो प्रोजेक्ट है इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी है, अलग-अलग कैनाल भी निकलती हैं और इलेक्ट्रिक ट्रांसमिशन लाइंस हैं, भाखड़ा कैनाल सिस्टम है और irrigation सिस्टम है। तो नांगल और भाखड़ा जो है दोनों मिलके इसमें बड़े प्रोजेक्ट्स को इसमें वो करते हैं। ये भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट जो है ये भारत का अभी सेकंड टॉलेस्ट वो है, ये बांध है। इससे बाद में टेहरी डैम जो है सबसे पहला है। टेहरी डैम आप, आप आगे बात करूंगा जब गंगा की ट्रिब्यूटरी और उस पर बने हुए Dams की बात करेंगे तब टेहरी रिवर की बात, टेहरी डैम की बात करेंगे। और इसकी टेहरी डैम की हाइट है दो सौ इकसठ, दो सौ साठ पॉइंट पाँच मीटर और भाखड़ा नांगल की अभी है दो सौ पच्चीस पॉइंट पाँच मीटर ऊंचाई, ठीक है। तो ये बहुत ऊंचाई पे बना हुआ है। ये सिर्फ भारत का ही नहीं, एशिया का दूसरे नंबर पे है, और एशिया का दूसरे नंबर पे है तो पहला नंबर पे कौन हुआ? टेहरी डैम ऑब्वियसली, ठीक है। अब आगे चल के मैं आपसे बात करूंगा कि थोड़े टाइम के बाद ये तीसरे नंबर पे आ जाएगा क्योंकि दूसरा भारत में बनने वाला है। कौन सा वो आप कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हैं अभी, लेकिन बाद में उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये बात है कि ये दूसरा सबसे बड़ा है और साथ ही साथ अगर बात करें तो ये ये जो कैपेसिटी के हिसाब से देखें, पावर प्रोजेक्ट के हिसाब से देखें, सभी अगर ओवरऑल प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करें तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण जो प्रोजेक्ट है वो है भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट, ठीक है। The dam has created a huge reservoir, जो कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा रिजर्वायर है, गोविंद सागर लेक। गोविंद सागर लेक जो है ये इंदिरा गांधी जो मध्य प्रदेश में कैनाल है उसके बाद दूसरे नंबर पे है, ठीक है। एक राजस्थान का इंदिरा गांधी कैनाल है, वो नहीं, मैं दूसरे की बात कर रहा हूँ जो मध्य प्रदेश वाला है उसकी बात कर रहा हूँ। तो गोविंद सागर जो गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पे है, सिखों के दसवें गुरु है उनके नाम पे, ये कौन क्रिएट करता है? ये सतलज नदी पे ये जो प्रोजेक्ट बना हुआ है भाखड़ा नांगल, यही इसकी वजह से ये रिजर्वेयर क्रिएट होता है। कितना लंबा है? अट्ठासी किलोमीटर लंबा और आठ किलोमीटर चौड़ा कैपेसिटी का एक गोविंद सागर रिजर्वेयर है, जिसमें लगभग नौ सौ छियासी पॉइंट आठ करोड़ क्यूबिक मीट्रिक पानी इसके अंदर समाहित होता है। तो एक तरीके से इतना बड़ा डैम है कि आप यहाँ से एक शहर को डुबो सकते हैं, इतना बड़ा तो इसका रिजर्वायर बनता है। तो सोचिए कितना बड़ा ये पावर प्रोजेक्ट है, ठीक है। फिर बात करते हैं बासपा। बासपा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है ये बासपा रिवर पे बना हुआ है और ये सतलज की ही ट्रिब्यूटरी है। सतलज नदी जो है भारत की बहुत महत्वपूर्ण नदी है उत्तर भारत की, और उसी का एक है, उसकी एक सहायक नदी है, छोटी सी नदी है ये बासपा रिवर। तो इसके ऊपर एक पावर प्रोजेक्ट लगा हुआ है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट। इसका पर्पज़ मेनली है इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना, irrigation भी है, लेकिन मेन प्रोजेक्ट इसका क्या है, पावर पावर प्रोडक्शन, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये भारत का पहला इंडिपेंडेंट पावर प्रोजेक्ट प्रोड्यूसर था, जिसके बाद क्या है कि जब गवर्नमेंट ने लिबरलाइजेशन किया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो उसके पहले तो क्या है कि गवर्नमेंट के अंडर ही आया करते थे सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स, लेकिन उसके बाद क्या है कुछ प्राइवेट भी बनने लग गए, ठीक है। पावर पॉलिसी को जब प्राइवेटाइज किया गया तो ये पहला private public private hydro project था बासपा पे रिवर पे बनने वाला। इससे पहले कोई भी प्राइवेट सहभागिता नहीं हुआ करती थी पावर प्रोडक्शन में, ठीक है। ये कहाँ पे है? किन्नौर डिस्ट्रिक्ट जो है हिमाचल प्रदेश का, वहाँ पे ही है, और it is the largest private hydro electric project. Largest hydro electric नहीं, प्राइवेट, प्राइवेट सेक्टर का जो सबसे बड़ा जो पावर प्लांट है वो है बासपा रिवर पे बना हुआ, ठीक है। जेपी ग्रुप ने इसको बनवाया था, ठीक, ये भी ध्यान रखना है। फिर है ब्यास प्रोजेक्ट। ब्यास यानी कि व्यास भी बोलते हैं कुछ लोग इसको, और कहीं आपको ब्यास लगेगा तो दोनों एक ही नदी के नाम है, ब्यास और व्यास। तो व्यास नदी के ऊपर ये प्रोजेक्ट बना हुआ है। इसका मकसद क्या है, पर्पज़ क्या है, irrigation और हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन। और इसका जो ये जो अगर इसके बारे में बात करें व्यास प्रोजेक्ट की, तो ये पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की तीनों सरकारों के बीच का कोलेब्रेशन है, तीनों सरकारें साथ में काम करती हैं। ब्यास सतलज जो है, ब्यास और सतलज क्या है, आपस में मिल जाती हैं। आपको पता है सतलज की सहायक नदी ही है ब्यास, तो इनको लिंक कराते हैं। साथ ही साथ इसमें ब्यास नदी पे एक डैम बना होता है, पोंग जगह है वहाँ पे, पोंग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे, एक छोटी सी जगह है वहाँ पे इसका एक डैम बना हुआ है। अड़तीस पॉइंट चार किलोमीटर लंबा ये जो ब्यास और सतलज का जो लिंक है वो इतना लंबा है, जो हिल्स और वैलीज़ को जोड़ता है। और 380 करोड़ रुपए इस को लगे थे, ये जो प्रोजेक्ट है इसको कंप्लीट होने में कितना पैसा लगा? 380 करोड़ रुपए और 12 साल में ये प्रोजेक्ट तैयार हो गया, ठीक है। उसके बाद करते हैं Dulhasti hydro electric power plant, ये चेनाब नदी पे है, एक और ट्रिब्यूटरी इंडस की, और इसके अंदर बारह सौ तिरसठ रुपये करोड़ रुपए लगे थे चेनाब में, जो जम्मू कश्मीर में ये रिवर में है। चेनाब नदी आपको पता है जम्मू कश्मीर से बहती है, झेलम चेनाब, तो वहाँ पे ये प्रोजेक्ट बना हुआ है और सितंबर उन्नीस सौ चौरासी में ये प्रोजेक्ट बना था। 390 मेगावाट कैपेसिटी इसकी है पावर प्लांट की, ठीक है। तो मेगावाट पहली बात तो आपको पता होना चाहिए मेगावाट कितना है, तो एक मेगावाट में 10 की पावर छः यानी कि 10 लाख वोट होते हैं, ठीक है। तो इतना बड़ा पावर प्लांट होता है, ठीक है। फिर है Nathpa Jhakri hydro electric power plant project, ठीक है। तो नाथपा जकरी जो है India का one of the largest electric power project है और ये जो है आपको पता है सतलज नदी पे ही बना हुआ है, भाखड़ा नांगल के पास ही है, ज़्यादा दूरी पे है नहीं, तो हिमाचल प्रदेश में है। इसमें छः दो सौ पचास मेगावाट्स के यूनिट्स लगे हुए हैं, ठीक है। दिसंबर 2002 की बात करें तो उस समय इसमें जो बने हुए थे तो सबसे पहले इसमें छः बन लग गए थे 250 मेगावाट के। तो शुरुआत में ही इसको, इसका उद्देश्य था कि 1500 मेगावाट जो है शुरुआत से ही इसको जनरेट किया जाए। तो आज ये काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट बन चुका है। कोयना और ये नाथपा जकरी जो है ये भारत के सबसे बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स में से आते हैं, ठीक है। तो कोयना की बात करेंगे हम महाराष्ट्र के समय पे, ठीक। तो ये जो है सतलज जल निगम एग्जीक्यूटेड बाय किसके द्वारा एग्जीक्यूट किया जाता है? सतलज जल निगम के द्वारा, फॉर्मली नाथुला जकरी पावर कॉरपोरेशन के द्वारा ये जनरेट किया जाता था। फिर बात आती है पार्वती वैली प्रोजेक्ट। तो ये जो है पार्वती नदी के ऊपर बहता है और ये जो नदी है ये ब्यास नदी और इनके सहायक नदी है, सतलज और ब्यास की सहायक नदी है पार्वती नदी। और इसका भी मकसद वही है obviously hydro power plant, hydro electricity को जनरेट करना और irrigation को करना, ठीक है। तो इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट वो इन्फॉर्मेशन क्या है, it is the first inter state hydel power project of India. तो जो स्टेट्स के बीच में सहभागिता, पहले क्या इंडिविजुअल स्टेट्स जो हैं उनके पावर प्रोजेक्ट चलते थे, लेकिन जैसे राजस्थान है, गुजरात है, इनमें मान लो राजस्थान में ज़्यादा नदियाँ नहीं हैं, है ना, तो वहाँ की सरकारों ने दूसरे स्टेट्स के साथ जाके कोलैबोरेशन किया और जैसे राजस्थान, गुजरात, हरियाणा और दिल्ली, इन्होंने जाके हिमाचल के साथ जाके बात की, क्योंकि हिमाचल में काफ़ी सारी नदियाँ बहती हैं, तो वहाँ पे जाके इन्होंने ये प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट किया। तो सभी सरकारों का ये पहला इनिशिएटिव था जिन्होंने सरकारों ने, इंटर स्टेट्स सरकारों ने मिलके जाके ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, ठीक है। तो 2050 मेगावाट प्रोजेक्ट जो है इसमें कुल्लू के पास, कुल्लू मनाली जो आप पता ही होगा आप सभी को कि महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश में है, तो वहाँ पे ये प्रोजेक्ट लगाया गया, ठीक। फिर बात आती है रोंगतोंग। रोंगतोंग प्रोजेक्ट जो है ये भारत का सबसे बड़े एलिवेशन पे, सबसे ऊंचे एलिवेशन पे बना हुआ हाइड्रो पावर प्लांट प्रोजेक्ट है। दुनिया का सबसे ऊंचा, भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे हाइट पे बना हुआ हाइड्रो पावर प्लांट प्रोजेक्ट है। 3600 मीटर के एलिवेशन पे ये बना हुआ है। और रोहतांग कहाँ है? रोहतांग आपने ये भी पता ही होगा कि ये कहाँ पे होगा, हिमाचल प्रदेश में। ऑब्वियसली रोहतांग पास आपने नाम सुना होगा, रोहतांग। तो ये जो है Kajan the spirit valley in Himachal Pradesh में ये प्रोजेक्ट बना हुआ है, ठीक है। और इसका भी मकसद, इसने एक चीज़ और की है भाई, जो ग्रीन वैलीज हैं शिमला और हिमाचल की, उसमें काफ़ी कंट्रीब्यूशन है इस रोहतांग प्रोजेक्ट का, क्योंकि ये बहुत ऊंचाई पे बना हुआ है और इसने क्या है कि जो पानी का डाइवर्ट कर रखा है, तो वहाँ पे जो जहाँ बर्फ़, जहाँ कोल्ड माउंटेन्स थे, जहाँ बर्फ़बारी होती थी, उनको भी रिवर एक तरीके से हरे भरे बेल्ट में कन्वर्ट करा, ठीक है। तो इसका बहुत खूबसूरती को इसने बढ़ाया है जो हिमाचल प्रदेश की, उसमें काफ़ी कंट्रीब्यूशन है इस प्रोजेक्ट का। फिर है सलाल प्रोजेक्ट, चेनाब नदी पे बना हुआ ये प्रोजेक्ट है। और ये जो प्रोजेक्ट है जम्मू कश्मीर, चेनाब नदी है ऑब्वियसली, फिर जम्मू कश्मीर की बात आ गई तो जम्मू कश्मीर में है। 9 फरवरी उन्नीस सौ नवासी से ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया था और उसके बाद इसमें 345 मेगावाट तक की हाइड्रो पावर प्लांट से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। संजय विद्युत प्रोजेक्ट जो है रिवर भाबा, भाबा पे ये है प्रोजेक्ट, और ये एशिया का पहला ऐसा अंडरग्राउंड प्रोजेक्ट था जो पूरी तरीके से अंडरग्राउंड था, पहला, एशिया का पहला, ठीक है। और एक सौ बीस मेगावाट प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिसिटी इस प्रोजेक्ट से प्रोड्यूस की जाती है। ये भी हिमाचल प्रदेश में ऑब्वियसली, तो भाबा रिवर जो है वो हिमाचल प्रदेश से निकलती है और सतलज वगैरह इन्हीं नदियों की ट्रिब्यूटरी है, छोटी नदी है, ठीक है। और फिर बात आती है सावलकोट हाइड्रो प्रोजेक्ट। सावलकोट जो है ये भी चेना, चेनाब रिवर पे है। अभी हमने चेनाब रिवर की बात करी थी जम्मू कश्मीर में, तो ये जो है जम्मू कश्मीर का एक छोटा पावर प्रोजेक्ट है, 600 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी इससे प्रोड्यूस की जाती है। और नॉर्वे की जो सरकार है उसके साथ मिलके वहाँ के साथ इन्होंने कोलैबोरेट करके इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया था। फिर है नाथपा जकरी, हो चुका है, सॉरी ये हमने कवर कर लिया है, तो पहले ही हो गया है, ये इंडिया का सबसे one of the biggest project है। कोल डैम प्रोजेक्ट है, ये सतलज नदी पे बना हुआ एक बड़ा प्रोजेक्ट है। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर के इसका पर्पज़ है, मेन पर्पज़ यही है। देखो हर प्रोजेक्ट का ये मकसद तो होता ही है, क्योंकि Multipurpose है, उनमें सबसे महत्वपूर्ण होता है पावर जनरेशन और irrigation. तो इन दोनों को तो आप रखना ही है कि इनका पर्पज़ क्या है। पर्पज़ तो मेनली कभी पूछते भी नहीं है एग्जाम में, पूछते हैं रिवर का नाम और कौन से स्टेट्स में है और कहाँ से ये नदी निकलती है और कौन ये प्रोजेक्ट जो है इससे कितनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। अगर उसमें बारे में कुछ स्पेसिफिक फैक्ट है तो उसके बारे में भी जानना होगा। तो इसको कोल डैम बोलते हैं, कोल डैम इसका कॉमन नाम है और सतलज नदी के ऊपर बना हुआ है ये। 18 किलोमीटर बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो है, जहाँ से, जहाँ की बात करते हैं हम भाखड़ा नांगल से, तो और वहाँ से चंडीगढ़ की साइड जब जाते हैं और चंडीगढ़ मनाली हाईवे पे, तो वहाँ पे ये प्रोजेक्ट बना हुआ है एन एच इक्कीस पे, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में। 800 मेगावाट पावर प्लांट से इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, ठीक है। ज़्यादा चीज़ें डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है, जिन प्रोजेक्ट्स में इतनी कुछ चीज़ें जो स्पेसिफिकली पूछता नहीं है ना, उनमें ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। बस नदी का नाम, कौन से स्टेट उसके बेनिफिशियरी हैं और कितनी इलेक्ट्रिसिटी उससे जनरेट होती है, और अगर कुछ स्पेसिफिक है, पहला, दूसरा, बड़ा, ऊंचा है, सबसे लंबा है, तो ये चीज़ें जानना तो ज़रूरी हो जाता है। मंडी एक और हिमाचल प्रदेश का पावर प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो सत्रह उन्नीस सौ सतहत्तर में नौ हज़ार courses of Beas river reducing flow through Mandi thereby adversing effect of the flora and fauna. एक देखो, एक चीज़ ये है कि कुछ इनके नुकसान भी होते हैं। ये जो पावर प्रोजेक्ट लगाए जाते हैं, इसका एक बड़ा जो नुकसान होता है वो पानी में रहने वाले जीवों को होता है। वहाँ का जो कल्चर है, उसका जो कल्चर क्या, वहाँ का जो फ्लोरा और फ्यूना है, वहाँ के जो जीव जंतु हैं उनको बड़ा नुकसान होता है कई बार, ठीक है। तो ये भी एक बड़ा रीज़न था, ठीक है। 1977 से ये प्रोजेक्ट चल, चलता आ रहा है और उसके बाद में धीरे धीरे इस प्रोड्यूस जो ये जो मंडी प्रोजेक्ट है इसको थोड़ा सा चेंज किया गया। और the one mighty and roaring Beas now has deserted, look at the winter, the flow of Beas was further reduced in 1982 when additional water were diverted from Uri river to Baraut to Shahnon power houses. The Citizen Council of Mandi filed writ petition that Pado Dam released on extra 20% water to reevaluated the river. अब क्या है, इसके ऊपर कुछ चीज़ें चल रही थी, हालांकि ये ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट है नहीं, पूछेगा नहीं आपको, बस इसके बारे में इतना ही पता होना चाहिए कि व्यास नदी के ऊपर ये प्रोजेक्ट है मंडी में और हिमाचल प्रदेश में ये है और काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है। लेकिन काफ़ी सारा इससे क्या होता है, जो नुकसान होते हैं हाइड्रो पावर प्लांट्स के, वो बता रखा है। साथ ही साथ क्या है कि इसके जो सिटीजन्स हैं काउंसिल ऑफ मंडी के, उन्होंने पिटिशन डाली थी कि भाई 20% एक्स्ट्रा पानी जो है उसको आप रिलीज़ कीजिए, ठीक है, ये बात है। थाइन डैम या रंजीत सिंह, रंजीत सागर प्रोजेक्ट, रंजीत सिंह के जी के नाम पे है, जो सिख अंपायर के जो फाउंडर थे रंजीत सिंह जी, पंजाब के रूलर थे कभी, तो उन्होंने उनके नाम पे है थेइन डैम। और थेइन एक गांव है वहाँ पे, गांव है वहाँ उस समय का, तो जम्मू कश्मीर और पंजाब का जो बॉर्डर इलाका है वहाँ पे गांव है। तो जम्मू कश्मीर भी किसी समय पे रंजीत सिंह की टेरिटरी में आया करता था। तो इसका भी मेन उद्देश्य irrigation और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना है। और रावी नदी जो है उसके ऊपर है, रावी नदी भी आपको पता है इनकी ट्रिब्यूटरी है, इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो ये जो है the project is largest hydro electric dam in the state of Punjab, Punjab का सबसे बड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम है ये, और ये बॉर्डर स्टेट पे 60% जो हिस्सा है इसका वो जम्मू कश्मीर में है, उसके बावजूद भी ये पंजाब का सबसे बड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, ठीक है। 600 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है और the dam is one of the highest earth fill dam in India. सबसे ऊंचाइयों पे जो डैम होते हैं भारत के उनमें से एक है, ठीक है। रोहतांग तो सबसे ऊंचा वर्ल्ड का ही है, लेकिन ये भारत के सबसे ऊंचों में से एक है। राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट या इंदिरा गांधी कैनाल, ये आप सभी ने सुना होगा, जो राजस्थान से इंदिरा गांधी राजस्थान का सबसे बड़ा कैनाल सिस्टम है। और पहले तो इसका नाम राजस्थान प्रोजेक्ट ही हुआ करता था, लेकिन इंदिरा गांधी जी की डेथ के बाद, जो हमारी पूर्व प्रधानमंत्री थी, तो उनके डेथ के बाद इसका नाम इंदिरा गांधी कैनाल भी रख दिया गया। तो कौन सी कौन सी नदियों पे बना हुआ है? सतलज, ब्यास और रावी नदी, तीनों नदियों के से ये कनेक्टिव है, तीनों का इंटरलिंक से ये प्रोजेक्ट बनता है। राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट है, इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट। और इसके भी Multipurpose हैं, irrigation जो है वो मेन है राजस्थान और पंजाब का, ठीक है। राजस्थान पंजाब जो है इसके बेनिफिशियरी हैं, हरियाणा, ये सभी तीनों स्टेट इसके बेनिफिशियरी हैं। It start from Harike barrage of Harike, a few kilometre below the confluence of Sutlej and Beas river in the Indian state of Punjab and terminate the irrigation facility in the Thar desert in the north west of Rajasthan state. तो थार जो राजस्थान का थार का मरुस्थल है, उसकी सिंचाई का समाधान निकालने के लिए ये प्रोजेक्ट मेनली काम करता है। राजस्थान के काफ़ी सारा जो ड्राई स्टेट है राजस्थान, आप सभी को पता होगा, तो वहाँ पे जो थार का मरुस्थल है, भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल, वहाँ के इलाकों को इरिगेट करने के लिए ये प्रोजेक्ट का पर्पज़, मेन पर्पज़ वही है। Previously known as Rajasthan canal, ये मैंने बात बता दी आपको कि राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट बोलते थे और बाद में इंदिरा जी की डेथ के बाद उसका इंदिरा गांधी कैनाल बोलने लगे। सरहिंद प्रोजेक्ट हरियाणा में है और सतलज नदी सरहिंद हरियाणा और ये वैसे सतलज नदी से है तो ऑब्वियसली हिमाचल प्रदेश से आएगा, irrigation इसका मकसद है। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये पंजाब और हरियाणा जो स्टेट है यहाँ पे इसको फ़ायदा पहुँचाता है। पंजाब, हरियाणा और हिमाचल तीनों स्टेट्स को इसके बेनिफिशियरी हैं, ठीक है। सतलज यमुना लिंक कैनाल जो है ये आप अगर मैप में देखना चाहें तो ये सतलज नदी है, ये जा रही है, और इसके बाद ये यमुना नदी है जो कि गंगा की सहायक नदी है। तो इन दोनों के इंटरलिंक से एक कैनाल बनाई गई, कैनाल प्रोजेक्ट बनाया गया, उसको Sutlej Yamuna link canal project बोलते हैं। और ये लगभग 214 किलोमीटर लंबी कैनाल है, क्योंकि काफ़ी दूरी हो जाती है इन दोनों के बीच में। और इसका भी मकसद क्या है, यहाँ पे ये बेसिकली यहाँ पे irrigation को यहाँ पे देना है और जो डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल वाटर है उसकी सप्लाई, ये यही इसका मकसद है, ठीक है। तुलबुल प्रोजेक्ट, तुलबुल प्रोजेक्ट जो है चेनाब नदी पे बना हुआ है और चेनाब आपको पता है इंडस नदी की सहायक नदी है, ये जम्मू कश्मीर से होती हुई आगे चल के पाकिस्तान में मिल जाती है। इसका मेन पर्पज़ जो है वो नेविगेशन प्रोजेक्ट है, नेविगेशन प्रोजेक्ट है। नेविगेशन जो इंटर वाटर नेविगेशन है उसको भारत की सहूलियत के हिसाब से इस्तेमाल करना है उसको। तो Tulbul project is a navigation lock cum control structure है और ये वुलर लेक जो है एशिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर की जो लेक है वुलर लेक, उसके ऊपर, उसके माउथ पे बना हुआ है। तो इसके बीच में क्या है कि एक डिस्प्यूट चल रहा है। तुलबुल प्रोजेक्ट जो है इसमें पाकिस्तान क्या है बार बार इसमें अपनी टांग अड़ाता है कि भाई ये एक डिस्प्यूटेड है, क्योंकि ये जो इलाका है हमारा है, ये सब बातें करता है कि ये वायलेट करता है इंडस वाटर ट्रीटी को। इंडस वाटर ट्रीटी को हम किसी अलग वीडियो में देखेंगे। ये वाटर ट्रीटीज़ जो हैं अलग स्टेट्स के बीच में, अलग नेशंस के बीच में ट्रीटीज़ साइन की जाती हैं ताकि वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन और कहाँ किस तरह से आप कैनाल बना सकते हैं, क्या-क्या कर सकते हैं, उस हिसाब से होती है। तो ये भारत में 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच में इंडस वाटर ट्रीटी साइन हुई थी। तो ये जो टुनबुल प्रोजेक्ट है ये उन्नीस सौ सतासी से चलता आ रहा है और पाकिस्तान इसके ऊपर बार बार अपने वो करता है, उंगली उठाता है कि ये आप डिस्प्यूटेड कर, डिस्प्यूट है इस एरिया पे, ये यहाँ पे आप नेविगेशन प्रोजेक्ट को नहीं चला सकते, ये इनका कहना है। फिर बात आती है उरी पावर प्रोजेक्ट की। तो उरी का तो आप सभी ने नाम सुना ही है कि उरी का जो सर्जिकल स्ट्राइक थी तो ये कहाँ पे होगी, जम्मू कश्मीर में झेलम नदी के किनारे पे ये प्रोजेक्ट बना हुआ है। झेलम नदी पे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन है ये यूरी का, और चार सौ, चार सौ अस्सी मेगावाट का इलेक्ट्रिसिटी इससे प्रोड्यूस किया जाता है। और उरी कहाँ है, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में, ये जम्मू कश्मीर के, वहाँ पे ये उरी डिस्ट्रिक्ट है। और ये obviously line of actual control के बहुत पास है। तो ये जो प्रोजेक्ट है इसका हाइड्रो पावर प्लांट का तो काम करना ही है, साथ ही साथ यहाँ पे नेविगेशन के लिए भी इसको काम में लिया जा सकता है, ठीक है। और उरी के नाम पे दो प्रोजेक्ट हैं, उरी फर्स्ट और उरी सेकंड। तो 2014 में एक उरी सेकंड पावर प्रोजेक्ट भी यहाँ पे शुरुआत की गई गई, ठीक है। The station is largely built under the hill with 10 kilometre tunnel. It is a one of the run of the river type without a large dam since the Indus Water Treaty gives Pakistan the exclusive right to regulate the Jhelum River, ठीक है। तो इसीलिए ये प्रोजेक्ट बनाया हुआ है कि ये अंडर वाटर जो 10 किलोमीटर की लंबी टन यहाँ पे टनल का इस्तेमाल करना पड़ा, क्योंकि यहाँ पे कुछ इस तरह का इश्यू आ रहा था, क्योंकि जो इंडस वाटर ट्रीटी थी उसमें जो आगे का कंट्रोल है झेलम का वो रेगुलेट करने का पाकिस्तान को राइट मिला हुआ था, ठीक है। फिर बात आती है, अभी तक हमने इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज को देख लिया, अब बात करेंगे गंगा और यमुना और ब्रह्मपुत्रा की। अगर हम बात करें गंगा, जो आपको पता है गंगा की बहुत सारी ट्रिब्यूटरी हैं, यहाँ पे रामगंगा है, यहाँ पे आगे चल के गोमती है, घाघरा है, गंडक है, कोसी है, सोन है, यमुना है इस साइड पे, ठीक है। ये सारी नदियाँ हैं जो गंगा की सहायक नदियाँ हैं। और बाद में गंगा आगे चल के बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है, बांग्लादेश से होती है, और बांग्लादेश में इसको पद्मा बोलते हैं। पद्मा तब बोलते हैं जब ब्रह्मपुत्र और गंगा आपस में मिल जाती हैं, तो उसके बाद इसका नाम पद्मा हो जाता है, ठीक है। बहुत सारी नदियाँ हैं। ये ब्रह्मपुत्र नदी आती है ऊपर से, तिब्बत से होती हुई, चाइना से होती हुई, यहाँ से होती हुई, आसाम और अरुणाचल से आके ब्रह्मपुत्र नाम हो जाता है बाद में। यहाँ पे सांगपो नाम था और फिर आके यहाँ पे मिल जाती है किसके साथ, गंगा के साथ। और आगे चल के आपको पता है डेल्टा भी बनाती है, दुनिया का सबसे बड़ा, ठीक है। और यहाँ पे ये ब्रह्मपुत्र नदी है। तो इन दोनों नदियों के, गंगा यमुना की ट्रिब्यूटरीज और ब्रह्मपुत्र पे जितने भी बांध बने हुए हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। अब बात करें सबसे पहले टेहरी डैम की। टेहरी डैम मैंने क्या कहा था, भारत का ही नहीं पूरे एशिया का सबसे ऊंचा डैम है और इसकी हाइट 260.5 मीटर है। सबसे बड़ा डैम बनाता है, highest in the country and highest, highest in the continent obviously, ठीक है। और इसका जो क्षमता है वो 1000 मेगावाट है इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना। टेहरी डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है? टेहरी डिस्ट्रिक्ट है उत्तरांचल, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश में। आजकल उत्तरांचल में मतलब आप उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों को ले सकते हैं। तो उत्तरांचल, पहले उत्तरांचल उत्तर प्रदेश जो है 2001 से पहले उत्तर, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश एक ही हुआ करते थे। तो उत्तरांचल में ये दोनों, उत्तराखंड और उत्तरांचल में ही, उत्तर प्रदेश दोनों में ही इसका, इसका इस्तेमाल होता है। कौन सी नदी पे बना हुआ है टेहरी डैम? तो भागीरथी। आपको पता है गंगा जो है, गंगा वैसे तो गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, अगर हम बात करें तो गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, लेकिन इससे पहले ये दो नदियों का संगम है गंगा, और वो दो नदियां हैं, एक है, ए, अल, एक है भागीरथी और एक है अलकनंदा। तो ये एक भागीरथी नदी जो है इसके ऊपर देवप्रयाग में आके मिलती है भागीरथी और अलकनंदा, तो दोनों के बाद गंगा बनती है। तो भागीरथी नदी जिसकी बात कर रहे थे हम, उसके ऊपर टेहरी डैम बना हुआ है। फिर है रामगंगा जो कि गंगा नदी की एक सहायक नदी है, और ये भी उत्तरांचल यानी उत्तर प्रदेश और उत्तर प्र-, उत्तराखंड दोनों को ही, उन दोनों स्टेट्स के बेनिफिशियरी रहते हैं। और ये जो है कालगढ़ जो कि गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, वहाँ पे ये, ये रिवर, ये जो प्रोजेक्ट है ये लगा हुआ है। और रणजीत सिंह सागर जो डैम प्रोजेक्ट है, फॉर्मली नेम एज थियम डैम, पहले हमने अभी तक अभी बात की थी थोड़ी देर पहले, उसके साथ भी इसका ये आगे चल के वहाँ से ये मिल जाती है, ठीक है। It builds on the Ravi river near Thian village of Punjab, total installation capacity of 600 megawatt. तो दोनों को जोड़ के रामगंगा और वहाँ पे, ए, टेहरी डैम, डैम जो पहले हम पढ़ चुके हैं, इन दोनों को बात कर रहे हैं, दोनों प्रोजेक्ट्स की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये रामगंगा रिवर प्रोजेक्ट है जो नदी रामगंगा पे बना हुआ है, जो इन, ए, गंगा की सहायक नदी है। फिर है रियांद प्रोजेक्ट। रियांद प्रोजेक्ट जो है इसका भी मकसद क्या है, thermal power plant, thermal power को जनरेट करना है। और रिहांद रिवर जो है ये उत्तर प्रदेश की एक छोटी सी नदी है, मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे ये निकलती है। और इसके ऊपर भी एक रियांद प्रोजेक्ट लगा हुआ है, इसके ऊपर भी इलेक्ट्रिसिटी वो करी जाती है। तो उत्तर प्रदेश ने इसको, उत्तर प्रदेश की सरकार ने इसका निर्माण करवाया है रिवान नदी पे। और इसका भी मकसद क्या है, पेपरी वाला जो स्टाक इलाका है वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना है, उसकी नीड को पूरी करना है। कोशी प्रोजेक्ट की बात करें तो कोशी नदी जो गंगा की एक सहायक नदी है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, उसका भी मकसद क्या है, irrigation है, flood control है, हाइड्रो पावर प्लांट जनरेशन है। Flood control ये आपको पता है, ये बिहार उत्तर प्रदेश उस इलाके की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। इस इलाके में जहाँ से कोसी नदी, गंडक नदी, घाघरा नदी ये बहती हैं, सोन नदी बहती है, इन इलाकों में काफ़ी सारी दिक्कतें इनकी रहती हैं। ये जो प्रोजेक्ट जिसका फ़ायदा उठाता है वो है बिहार और नेपाल। नेपाल तो ऑब्वियसली देश है और बिहार हमारा राजस्थान, India का स्टेट है, तो इन दोनों के बीच में ये इसका मेन फ़ायदा ये दोनों उठाते हैं, ठीक है। और Nepal passes through Bihar and jointly in Ganga, ये जो नदी है नेपाल से होती हुई आगे आगे भारत में बिहार में मिल जाती है गंगा के साथ। और इसका बड़ा, इस नदी की वजह से काफ़ी सारे फ्लड की प्रॉब्लम्स आती हैं, इसकी वजह से यहाँ पे Dams बनाए हुए हैं और उसी को कोसी प्रोजेक्ट्स के अंडर ही ये Dams बनाए गए हैं। फिर बात आती है चंबल वैली प्रोजेक्ट्स की, जो कि राजस्थान और मध्य प्रदेश की परियोजनाएँ हैं, चंबल घाटी परियोजनाएँ। तो ये चंबल नदी जो है ये आपको पता है यमुना नदी की सहायक नदी है और यमुना नदी की सहायक नदी है और ये यहाँ पे काफ़ी सारे प्रोजेक्ट बने हुए हैं, जिनमें से कुछ इंपॉर्टेंट हैं जवाहर सागर बांध, राणा प्रताप बांध और गांधी सागर बांध। तो ये चंबल परियोजनाएं हैं। राणा प्रताप डैम जो है ये 48 किलोमीटर लंबा है, कोटा से लेके शुरू होता है ये और 1970 में बना था। भाठा डैम भाठा में है, भाठा जो है कोटा के पास पड़ता है, ये जगह है, 48 किलोमीटर है ये कोटा से, ऐसे बताया गया है। ये राणा प्रताप सागर डैम है। फिर गांधी सागर डैम जो है ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की जॉइंट वेंचर है इनका, दोनों ने साथ में मिलके ये प्रोजेक्ट यहाँ पे डैम बनवाया है, ठीक है। और फिर दोनों ये पूरा जो चंबल परियोजना है ये राजस्थान और मध्य प्रदेश को ही सर्व करती है बेसिकली। फिर है Sankosh hydel power project. Sankosh hydel power project है ये अभी तक पूरा बना नहीं है, ये जो है ये चल रहा है, ये अंडर प्रोसेस है। तो India और भूटान के बीच में एक ट्रीटी साइन हुई थी, ये मैं आपको पहले रिवर दिखाता हूँ। भूटान ये रहा, थिम्फू इसकी कैपिटल है, और भूटान से एक ये रिवर आती है संकोश। तो यहाँ पे, यहाँ पे इसके डैम बने हुए, यहाँ पे ये प्रोजेक्ट बनेगा। तो भारत ने भूटान के साथ एक ट्रीटी साइन की है कि हम यहाँ पे एक बहुत बड़ा हाइड्रो पावर प्लांट प्रोजेक्ट लगाएंगे जिसकी ऊंचाई होगी दो सौ उनचालीस मीटर। तो मैंने क्या कहा था कि थोड़े दिनों बाद भाखड़ा नांगल तीसरे नंबर पे आ जाएगा ऊंचाई में, क्योंकि पहले नंबर पे तो 260.5 टिहरी डैम है, लेकिन दूसरे नंबर पे कौन आ जाएगा, संकोश हाइडल पावर। अगला जो इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है हमारा वो है दामोदर वैली प्रोजेक्ट, दामोदर घाटी परियोजना। तो दामोदर घाटी परियोजना जो है वो दामोदर नदी पे है और वेस्ट बंगाल, बिहार और झारखंड इन तीनों स्टेट्स को ये सर्व करता है। तो इसका मेन पर्पज़ क्या है, मेन काफ़ी सारे पर्पज़ हैं, Multipurpose प्रोजेक्ट है ये। Electricity generation, transmission, distribution of water, मतलब इन स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूशन, वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन करना, साथ ही साथ प्रोडक्शन एंड सॉइल कंजर्वेशन। तो काफ़ी सारे इसके प्रोजेक्ट्स के Multipurpose हैं। तो ये बहुउद्देशीय प्रॉपर योजना है।
इसके साथ ही <clears throat> क्या दे रखा है, principal object of this multipurpose scheme to control the flowing of the Damodar which is notorious for the rises rises and destruction snails. ये क्या है, दामोदर घाटी परियोजना जो है, ये दामोदर नदी जो है, जो इसका फ्लो है उसकी वजह से जो बाढ़ आ जाती है उसको कंट्रोल करने के लिए जो इसका मेन प्रोजेक्ट है वो इस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन बाद में बाकी सारी चीज़ें भी इसके साथ ही ये करने लग गए, ठीक है। और इसकी जो it is designed it is designed on the line of Tennessee Valley Authority in USA. Tennessee जो रिवर पे जो प्रोजेक्ट बना हुआ है उसके ऊपर उसी डिज़ाइन के हिसाब से ये प्रोजेक्ट बना हुआ है, दामोदर घाटी परियोजना के बारे में बात चल रही है, ठीक है। कोयल करो प्रोजेक्ट जो है ये सोन गंगा पे बना हुआ प्रोजेक्ट है, झारखंड इसका जो मेन बेनिफिशियरी स्टेट है और hydro electricity, hydro electric purpose ही इसका मेन है, electricity generation ही, ठीक है। और 710 मेगावाट का ये यहाँ से पावर जनरेशन भी होता है। और ये बेसिन ऑफ बिहार, बिहार आपको पता है 2001 से पहले तो झारखंड बिहार एक ही थे और झारखंड आज के समय इसका मेन बेनिफिशियरी है, बिहार को भी इसका फ़ायदा मिलता है, तो वहाँ पे ये प्रोजेक्ट बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद बात आती है हमारी ब्रह्मपुत्र नदी की। तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है आपको पता है चाइना से होती हुई यहाँ पे उत्तर, यहाँ पे आंध्र प्रदेश से हो, आंध्र प्रदेश क्या अरुणाचल प्रदेश से होती हुई, आसाम से होती हुई और फिर भारत के यहाँ से निकल के यहाँ पे बांग्लादेश से होती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ये ब्रह्मपुत्र नदी है और ब्रह्मपुत्र नदी पे कुछ प्रोजेक्ट बने हुए हैं, जैसे कि चुका प्रोजेक्ट। और चुका प्रोजेक्ट जो है ये भूटान, मेनली भूटान को और भारत के आसाम को यहाँ पे फ़ायदा पहुँचाता है। मेन बेनिफिशियरी जो है वो इसके भूटान है, लेकिन आसाम है और ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ पे भारत के कुछ आसाम के, इनको भी इसका फ़ायदा मिलता है। 336 मेगावाट का यहाँ पे मिलता है भारत को इसका इस प्रोजेक्ट में। इतना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कभी पूछ सकता है कि भाई चोका प्रोजेक्ट जो है कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है और भूटान में ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। It has been completely build by India. India ने इसको कम्प्लीटली बनवाया है, भले ही फ़ायदा इसका भूटान भी उठाता है बहुत ज़्यादा स्तर पे, लेकिन India ने जो पूरा इसका खर्चा है और पूरा इसकी प्रोडक्ट कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो India ने चुकाई है, ठीक है। और constructed on Wangchu river, Wangchu river और ब्रह्मपुत्र नदी इनके ऊपर दोनों इसकी ट्रिब्यूटरी है, वहाँ पे बना बनाया गया था, लेकिन अभी ये ब्रह्मपुत्र नदी के दोनों नदियों के ऊपर ही ये प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है। और इसकी कॉस्ट जो थी 244 करोड़ रुपए लगी थी और 244 करोड़ रुपए जो है वो सारे के सारे India ने ही चुकाए हैं। तो ये नदी जो है वांगचुक वांगचू रिवर ये ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। फिर बात आती है गंडक प्रोजेक्ट की। तो गंडक नदी जो है ये आपको पता होगा गंगा की ही ट्रिब्यूटरी है और irrigation and power supply ही इसका मकसद है इस प्रोजेक्ट का। बिहार उत्तर प्रदेश को फ़ायदा पहुंचाती है। Joint venture of India and Nepal, As per agreement sign between the two government on December nineteen fifteen nine, उन्नीस सौ उनसठ में ये साइन हुआ था इन दोनों देशों के बीच में ये प्रोजेक्ट। तो गंडक जो है आपको पता है लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है गंगा की, तो ये नेपाल से होती हुई, बिहार से होती हुई यहाँ उत्तर प्रदेश के पास से और यहाँ पे गंगा में मिल जाती है। तो यहाँ पे यहाँ पे पावर प्रोडक्शन जो किया जाता है और irrigation का जो काम किया जाता है, साथ ही साथ इन नदियों में जो बाढ़ है उसको भी रोकने के लिए जो यहाँ पे लगाने पड़ते हैं Dams, उसका ये प्रोजेक्ट है गंडक प्रोजेक्ट, ठीक है। फिर है धौली गंगा। अब मैंने क्या कहा था, जो गंगा नदी है वो पहले भागीरथी और अलकनंदा से बनती है, तो इधर से भागीरथी, इधर से अलकनंदा। तो अलकनंदा जो है उसमें धौली गंगा, धौली गंगा और एक विष्णु प्रयाग, विष्णु प्रयाग दो नदियाँ मिलती हैं। तो धौली गंगा जो रिवर है वो अलकनंदा की ट्रिब्यूटरी है, तो आगे चल के गंगा की ट्रिब्यूटरी बन गई ऑब्वियसली। तो ये उत्तरांचल का जो इलाका है, जो उत्तर प्रदेश उत्तराखंड का इलाका है, यहाँ को सर्व करता है ये जो प्रोजेक्ट है धौली गंगा प्रोजेक्ट। और इसमें 600 करोड़ का पैसा लगा और 280 मेगावाट का यहाँ पे पावर जनरेशन का यहाँ पे होता है पावर 200, इसकी कैपेसिटी 280 मेगावाट की है, ठीक है। धौली गंगा रिवर उत्तराखंड उत्तरांचल में ये बना हुआ है, ठीक है। तो ये तो हमारे जो उत्तर भारत की जो बढ़िया नदियाँ थी, बड़ी नदियाँ थी, उनके ऊपर जो बड़े प्रोजेक्ट्स लगे हुए थे जिसकी हम बात कर रहे हैं, चाहे हमने जो सारे देखे हैं, राजस्थान में भी देखे हैं, हिमाचल प्रदेश के भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स देखे हैं। तो इंडस है, गंगा है, यमुना है और ब्रह्मपुत्र नदियों की जो ट्रिब्यूटरी हैं, इन सभी के ऊपर जो भी बड़े Multipurpose project बने हुए हैं उनको हमने डिस्कस कर लिया है। अब हम पढ़ेंगे दक्षिण भारत और प्रायद्वीपीय भारत में जो भी बड़ी नदियां हैं और उनके ऊपर जो भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जो बहुउद्देशीय योजनाएँ चल रही हैं, उनके बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो hope you like the video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much, have a good day, see you next lecture.